Hello friends, welcome back to your channel useful tips. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि किस तरह से आप फ्रेश नींबू के बीज से नींबू का पौधा ग्रो कर सकते हैं, चाहे आपके पास किसी भी तरह की मिट्टी क्यों ना हो। और अगर आप इसकी थोड़ी बहुत केयर करते हैं तो आप इस पर ढेर सारे फल भी पा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर कुछ फ्रेश लेमन सीड्स लिए हैं, इसे मैं डायरेक्ट सॉइल में ही ग्रो कर रही हूँ। आप चाहे तो पहले टिश्यू पेपर में भी रखकर इनको जर्मिनेट कर सकते हैं, दोनों में ही इसके सक्सेसफुल रेट अच्छे हैं। अगर ग्रो करते टाइम सीड्स को आपके पास मिट्टी चिकनी है, अच्छी नहीं है, तो थोड़ी से बनाना पील्स को अगर आप कट करके मिट्टी में पहले ऐड कर लेंगे और उसके बाद मिट्टी की एक लेयर लगाकर उसके ऊपर सीड्स को ग्रो करने के लिए रखेंगे तो भी इसमें अच्छे रिजल्ट मिल जाते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुछ सीड्स को डालकर इसके ऊपर से मिट्टी से अच्छे से कवर कर लिया है इनको। और जो मेरा दूसरा कंटेनर है उसमें मैंने नॉर्मल गार्डन सॉइल को लिया है और उसमें भी कुछ सीड्स को डालकर मिट्टी से अच्छे से ऊपर से कवर करके दोनों में वाटरिंग कर ली है। ड्रेनेज होल दोनों में पहले से बने हुए थे, अगर ड्रेनेज होल ना हो तो आपके जो सीड्स हैं एक्सेस मॉइस्चर की वजह से वो ख़राब हो जाएंगे। तो अब देखते हैं कि हमारे जो सीड्स हैं वो कितने टाइम के बाद ग्रो होते हैं। तो इनके 22 दिनों के बाद कुछ इस तरीके से रिज़ल्ट हैं। जो हमारा नॉर्मल गार्डन सॉइल वाला कंटेनर था उसमें से दो सीड्स जर्मिनेट हो चुके हैं, बाहर उनकी छोटी-छोटी लीफ बड्स दिखाई दे रही हैं। और जो दूसरा हमारा कंटेनर था जिसमें कि चिकनी मिट्टी थी उसमें से भी हमारा एक सीड जर्मिनेट हो चुका है, जिसमें आप एक थिन सी लीफ बड बाहर को देख सकते हैं।
और बस इसके 10 से 15 दिन बाद आपके और भी सारे काफ़ी सीड्स ग्रो हो जाते हैं।
अगर हम इनकी रूट्स को देखें तो ये भी काफ़ी अच्छे से डेवलप हो रही हैं, दोनों ही कंटेनर्स में रूट्स भी अच्छे से इनकी डेवलप हुई हैं। अब मैं आपको दिखाती हूँ मेरा ये सीड से ग्रो किया हुआ प्लांट। इसको इसी तरीके से मैंने 3 साल तक इस छोटे से पॉट में ग्रो किया और चौथे साल में मैंने इसको बड़े पॉट में शिफ्ट किया। और जब ये 4.5 साल का हो गया तब इसने पहली बार फ्रूटिंग इस पर स्टार्ट हुई थी और बहुत अच्छे से फ्रूटिंग हुई थी। तो इसकी आगे से केयर कैसे करनी है इस वीडियो को मैं आगे आपसे शेयर करूंगी, जिसका लिंक आगे मैं आपको आई बटन में और एंड स्क्रीन में ज़रूर दूंगी। तो होपफुली ये वीडियो आपके लिए ज़रूर यूज़फुल लगी होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो मिलते हैं फिर किसी नई यूज़फुल वीडियो के साथ। Till then take care and bye bye.